आज एक नया सुखबर लेके आए हैं Paytm की तरफ से। नमस्कार, मेरा नाम है विकास और आप देख रहे हैं BIKASH TECH। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अकॉर्डिंग टू आरबीआई नोटिस 29 फरवरी के बाद Paytm अकाउंट किसी भी कस्टमर यूज नहीं कर सकते हैं। उसके बाद ही Paytm ने नया एक ऑफर लॉन्च किए हैं जो ReferAndEarn। अब लोगों को पता है इसके पहले भी paytm refer and earn चालू किए थे जो हंड्रेड रुपीज करके हर यूजर पे दे रहे थे और ओल्ड वाला कस्टमर को अब एक्टिव करेंगे तो फिफ्टी रुपीज करके दे रहे थे। अभी से Paytm ने नया ReferAndEarn स्टार्ट किए हैं जिसमें आपको मिलता है फिफ्टी रुपीज करके हर Refer पे। मैं आपको बता देता हूँ क्या टर्म्स एंड कंडीशन है, किस प्रोसीड्योर में आपको क्या करना है। पहले आप ऊपर में देखिए सर्च बार है, सर्च बार में क्लिक करके आप Refer करके सर्च कर लीजिए, आपको ऑप्शन नहीं मिल रहा है, नहीं तो ऐप का नीचे में स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको Refer का ऑप्शन मिल जाएगा। उधर जाना है, जाने के बाद उधर आपको एक ऑप्शन मिलता है क्यूआर कोड। क्यूआर कोड को निकाल लेना है और उसका स्क्रीनशॉट रख लीजिएगा। उसके बाद किसी कस्टमर का फोन में जाके ऐप इंस्टॉल करके उसका नया एक नंबर देके रजिस्टर करवा लीजिए। उसके बाद यूपीआई सेटअप कर लीजिएगा। यूपीआई सेटअप करने के पहले आप आपका जो क्यूआर कोड है Refer क्यूआर कोड, उस क्यूआर कोड को स्कैन करना है जिसको आप Refer करना चाह रहे हैं Paytm ऐप से। Paytm ऐप का स्कैनर ओपन करके तो वो ऑटोमेटिक आपका जो Refer कोड है एक्टिव हो जाएगा। और एक प्रोसेस है Refer कोड आपको सर्च करना है जिसको आप Refer करना चाहते हैं। Paytm ऐप के अंदर ऊपर में जो सर्च बार है उधर आपको सर्च बार में क्लिक करके Refer कोड सर्च करना है। Refer कोड सर्च करने के बाद ही आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा Refer कोड, उधर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपका जो Refer कोड है यानी मोबाइल नंबर, वही मोबाइल नंबर दे देना है। उसके बाद अप्लाई पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपका जो Refer कोड है सक्सेसफुली एक्टिव हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यूपीआई सेक्शन में जाके बैंक अकाउंट ऐड कर लेना है। बैंक अकाउंट ऐड करने के बाद एक ट्रांजेक्शन आपका अकाउंट में ले लीजिए, नहीं तो किसी दूसरे अकाउंट में यूपीआई ट्रांजेक्शन करना है स्कैन करके, नहीं तो किसी को भेज के यूपीआई ट्रांजेक्शन एक रुपये का करना है। एक रुपये करने से तुरंत आपका अकाउंट में जो है फिफ्टी रुपीज आ जाएगा। एक जो है अमाउंट आपका वॉलेट में भी मिल सकता है और नहीं तो आपका जो अकाउंट अपना Paytm ऐप में प्राइमरी करके रखे हैं उसी में अकाउंट में भी मिल सकता है। इसी तरफ से आप Refer कर सकते हैं। तो दोस्तों आप लोगों को बताऊंगा तो Paytm बहुत सारा पुराना अकाउंट पे भी Refer करेंगे तो दे दे रहा है। मैं आप लोगों को एग्जाम्पल बताऊंगा तो एक कस्टमर को मैंने कुछ दिन पहले तीन मंथ पहले Refer किया था, उसके बाद से उन्होंने थोड़ा यूज करना कम कर दिया था। उसके बाद एक Refer किया तो मेरे को फिफ्टी रुपीज कैशबैक दे दिया। तो डबल बार ट्रिपल बार Refer करने से हो जा रहा है, बट वो यूपीआई ट्रांजेक्शन जो है ज्यादा दिन नहीं करेंगे तभी आपको इसके लिए एक्टिव होगा। बहुत सारा ओल्ड वाला अकाउंट पे भी आप ट्राई कर सकते हैं, Paytm कैशबैक दे रहा है। इस तरफ से आप Refer करके बहुत सारा कैशबैक अर्न कर सकते हैं Paytm से। वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कर लीजिए। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अच्छा रहिए, नमस्ते।